दोस्तो क्या आप जानते हैं ऐसे कौन से शैर हैं जहां पर कारों की संख्या इंसानों की जन संख्या से भी जादा है या फिर ये कि एक मचली ऐसी भी है जिसको खाने से बारों की ग्रोध बहुत तेजी से होती है अच्छा तो क्या आप ये जानते हैं एक जानवर ऐसा भी है जो खाने को धोकर खाना पसंद करता है नहीं जानते न इसलिए तो आते हैं हम ताकि आपको इस दुनिया की सबसे अमीजिंग और सबसे खतरनाक जानकारी मिल सके तो फिर देर किस बात की बैठ जाएए और अपनी अपनी कुर्सियों की पेटिया भी बांद लीजिए क्योंकि हम चालू करने जा रहे हैं आज की अनोकी वीडियो का सफर न्यू विजिटर्स जल्दी से जाकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिए तो चलिए भाई लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फैक्ट नमबर वन दोस्तो क्या आप जानते हैं मेंडग एक मात ऐसा जीव है जो पानी पीने के लिए अपने मूप का नहीं वलकी अपनी तचा का स्टमाल करता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मेंड़क के शरीर पर बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं जो पानी को एब्सॉप कर लेते हैं दोस्तो नाखुन तो सभी के बढ़ते हैं पर क्या आप ये जानते हैं कि पुरिशों के नाखुन महिलाओं की तुला में काफी तेजी से बढ़ते हैं लेकिन गर्वावस्ता में ऐसा नहीं होता हार्मोंस के ज़ादा प्रोड्यूस होने के कारण महिलाओं के नाफून गर्वा वस्ता में काफी तेजी से बरते है मचली खाने के शौकीन वैसे तो मचलीयों की हर प्रजाती खाते हैं लेकिन एक मचली ऐसी भी है जिसको खाने से बालों की ग्रोध बहुत तेजी से होती है जी हां दोस्तों मैं बात कर रहा हूं सैल्मन मचली की सैल्मन एक मत ऐसी मचली है जिसको खाने से बालों की ग्रोध काफी तेजी से होने लगती है ऐसा इसलिये होता है क्योंकि इसमें बायोटीन की मातरा काफी अधिक पाई जाती है अगर आपको भी अपने बाल काफी तेजी से बढ़ाने हो तो आप भी से खा सकते हैं इस जानबर के बारे में जानकर आप थोड़ा हिरान हो जाएंगे इंसान तो इंसान जानबर भी अपना खाना दोकर खाना पसंद करते हैं ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अमेरिका में रहने वाला रकून काफी स्मार्ट होता है वो अपना खाना दोकर खाना पसंद करता है अगर उसे आसपस कहीं पानी दिख जाए तो वा सबसे पहले अपना खाना दोकर खाता है वैसे तो लड़कियां हर किसी से आँखों में आखे डाल गर बात कर लेती हैं लेकिन human psychology के अनुसार लड़कियां आम तोर पर उस व्यक्ति के साथ जादा देर तक आखे नहीं मिला सकती जो उसे काफी पसंद हो दोस्तो वैसे तो बिल्लियों के बारे में आपको काफी जानकारी होगी लेकिन एक जानकारी ऐसी भी है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तो बिल्लियों का पेशाप अंधेरे में काफी अधिक चमकता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसके मूत्र में फोस्पोरस बहुत अधिक मात्रा में होता है जो आक्सीजन के संपर्क में आने पर चमकने लगता है कारों को कलेक्शन होना आम बात है लेकिन दोस्तों आपको ये जानकर काफी हैरानी होगी कि अमेरिका के लोस एंजलिस और सेंट फ्रांसिसको दोनों ही शेर में वहाँ की जन संक्या से जादा कारों की संक्या है ऐसा इसलिए है क्योंकि वहाँ के नॉर्मल लोग भी चार से पाँच कार रखना पसंद करते हैं आपने जहरीले सापों के बारे में तो सुना ही होगा लेकिन जहरीली मचलियों के बारे में आप पहली बार सुन रहे होंगे जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ स्टोन फिश की जो दिखने में तो पठ्थर जैसी होती है पर वा दुनिया की सबसे जहरीली मचली है अगर आपका ऐसी मचली से सामना हो तो प्लीज दूरी रहिएगा इस जीब के बारे में सुनकर आपको थोड़ा अजीब लगेगा पर क्या आप जानते हैं कि ऐसा कौन सा जीब है जो अपने चेहरे से मूत्र करता है तो मैं आपको बता दूँ जींगा एक मात ऐसा जीब है जो अपने चेहरे से मूत्र करता है जानकर थोड़ा अजीब लग र अगर नहीं भी जानते तो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ आपकी जीब की दोस्तो जीब भले ही दिखने में नाजुक और लचीली हो लेकिन यह हमारे शरीर की सबसे स्ट्रॉंग मसल्स होती है दोस्तो आज की Amazing Facts यहीं खतम होते हैं आशा करता हूँ कि आपको Facts अच्छे लगे होंगे ऐसे ही Amazing Facts आगे आते रहेंगे उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी करतीजिए तक कि फ्यूचर में आने माली हमारी एक भी वीडियो आप से मिस होने न पाए तक के लिए बाई बाई See you in the next वीडियो